हे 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 सलाम अलेकुम कैसे हैं आप साब उम्मीद करते हूं खेर खेरियत से होंगे खुश होंगे खुशाल होंगे और अपने अच्छे मौसम को अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे आज हम आपके लिए एक नए वीडियो लाएं जो कि आप देख रहे हैं पार्सल के और एक और था तो उसके मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आपको बता दूंगी कि वो किस कंपणी का था चलें इसको अन्बॉक्स करते हैं सबसे पहले आर्टिजन वाला बॉक्स कर रहे हैं और इसमें से निकले ये पॉम-पॉम्स ये वेलवेट पाइप क्लीनर ये चोटे इसको ग्लेप्स बोलते हैं वोड़न पैग्स दो ये पॉम-पॉम्स के थे और एक में 52 पीस था यानि के 102 पीसिज का था ये इसमें से सारा और ये पाइप ग्लीनर 100 के थे 100 पीसिज इसके बाद हम दूसरा वाला पासले अन्बॉक्स करते हैं ओपन कर रहे हैं हम देखते हैं ये इसमें से ये बुक निकली है 64 पेजिज की जो कि बच्चों के लिए बहुत अच्छी है लेकिन डिपेंड करता है कि आपका बच्चा कैसा इसके साथ एक मारकर दिया गया है दो बाइंडर रिंग्स हैं एक डस्टर है और ये 64 पेजिज की बुक है मैंने तो सोचे तो शायद ये अलग से होगी मतलब बुक बनी होगी ठीक से लेगें ये से पेजिज है उसाथ में बाइंडर रेंग दीगें ये इसकी बॉक्सिंग भी हो गई है ये इस तरह के क्यूट से कवर में आती है बुक बहुत अच्छी है अच्छा आइडिया अगर आप से बताती है ये थे पाइप क्लीनर 100 इसमें डिफरेंट कलर दें बहुत प्यारे सारे कलर दें और ये बहुत अच्छा है ये वैल्विट स्टिक जो थी ये 299 की थी पॉम पॉम जो थे वह 129 का एक पैकेट और मैंने दो पैकेट लिए थे और जो बुड़न पैक्स थी वह 27 59 के 32 पीसे थे साइज वह उसका छोटा है लेकिन चलें कुछी न किसी तरह बंदा मैनेज कर लेता है और ये स्टिक बहुत प्यारी हैं आप मगर मंगवाना चाहें तो आप इस से बच्छों की मुतलब तरीके से उनको खिला सकते हैं उनके लिए अक्टिविटीज प्लैन कर और ये फ्रीक शौणा गवान इंनला सकते हैं ऐर ये wooden packs जो हैं ज देसे थोड़ा साइज चोटे हैं जितना कर दो पिर प्यारी हैं इस बड़े साइज के थे लिए ठोड़े को सिर्दिक हैं तो पहुत ही ने प्यारी ठोनों पैक्ने वह बहुत लए बहुत अच्छे हैं इस 60-45 पाइफ 530 फिश थी obviamente याद नहीं है कितने पेक यह तेसे मावक लाधाय ठीशत है या मावक नहीं है ये सची आप ऊपर सकते हैं सकते हैं है न सबक्राइब करके तो इसको कार सकते हैं यह मारकर है हा इंद कररें कार दिये हुए ये उसकंड़र है अच्छी बात नहीं है कि एक मारकर है आप इसको री यूज नहीं कर सकते हैं एक दफ़ा एक मारकर खराब होगा तो आपको नहीं लाना पड़ेगा लेकिन ठीक है अब बचे इस तरह से राइट करके फिर उसको रेज करें फिर राइट करें डी रेजबल है तो बहुत करते हैं यह इसमें मुख्लिफ जाएं वो देखें यह डिफरेंट शेफ्स वगरा दी गई हैं जो कि आप इस्तमाल कर सकते हैं आपका बच्छा इससे राइटिंग प्रैक्टिस कर सकता है और वस्ताथ बिजी रह सकता है लेकिन अगर आपको थोड़ा बच्छे को ना तो इसको सिर्फ उसको खराब करने का दिल करता है लेकर अगर आप जाएं तो ऐसा मंगवाएं तो बहुत अच्छी चीज है इसके साथ ही वीडियो खतम हुई टेक केर लाफिज